सुनाइए प्रधान मंत्री मोधी क्या कह रहे हैं लगातार कमल खिला है गीता की धर्टी पर सत्य की जीत हुई है गीता की धर्टी पर विकास की जीत हुई है हर जाती हर वर्ट के लोगों ने हमें बोर्ट दिया है साथियों जमु कश्बीर में दसतों के इंतजार के बाद आखिर कर शान्ती पुर्वक चुना हुई है बोर्टों की गिंती हुई नतीजे आए ये भारत के संविधान की जीत है भारत के लोगतंत्र की जीत है जम्मु कश्बीर के लोगों ने नेशनल कानफरंस और उनके गड़ बंदन को जादा सीटे दी है मैं उन्हें भी शुपकामराई देता हूँ वोट प्रतिशत के हिसाब से देखें तो जम्मु कश्मीर में जितनी भी पार्टिया चुनाव लड़ रही थी उसमें बोट सेर के हिजाब से भाजपा सबसे बड़ी पार्टिय बनकर के उबरी है मैं हरियाना और जम्मु कश्मीर में जीत हासिन करने वाले सभी उम्मीदवारों को भी बहुत बहुत बधाई देता हूँ मैं हरियाना और जम्मु कश्मीर की जन्ता को भी बहुत बहुत बधाई देता हूँ मैं सभी भाजपा कायर करताओं को उनके तप और तपस्या के लिए नमन करता हूँ हरियाना की ये जीत कायर करताओं के अथाग परिश्म का परणाम है हरियाना की ये जीत नड्याजी और हरियाना की टीम के प्रयासों की जीत है हरियाना की ये जीत अतीशे नम्र विनम्र ऐसे हमारे मुख्य मंत्रीजी के करतव्यों की भी जीत है साथियों आज हरियाना में जूट की गुट्टी पर विकास की गारंटी भारी पड़ी है हरियाना की जन्ता ने नया इतिहास रख दिया है शायद आप लोगों को पुरी जानकारी नहीं होगी हरियाना का गठन 1966 में हुआ था इतने वर्षों में बड़े बड़े दिग्ज़ों ने इस राज्ये का नेत्रूत्व किया शायद हिंदुस्तान में बहुत कम राज्ये के नेता ऐसे होते हैं जिनको पुरा हिंदुस्तान जानता है एक जमाना था हरियाना के इन दिग्ज़ लेताओं का नाम पुरे देश में चर्चा में रहता था हरियाना में अब तक तेरा चुनाव हुए तेरा तेरा चुनाव में से दस चुनाव में हरियाना के लोगों ने हर पांच साल के बाद सरकार बदली लेकिन इस बार हरियाना के लोगों ने जो किया है वो अभूत पुर्वा है वो पहले कभी नहीं हुआ पहली बार ऐसा हुआ है जब दो कारकाल पूरे पांच-पांच साल के दो कारकाल पुरा करने वाली किसी सरकार को हरियाना में फिर से मोका मिला हो ये भारतिये जनता पार्टी को तीसरी बार मोका मिला है यहां के लोगों ने सुरक तीसरी बार हमारी सरकार नहीं बढाई बलकि हमें सीटे भी जाजा दी है और वोट सेर भी जाजा दिया है ऐसा लगता है हरियाना के लोगों ने छप पर फाड़ कर वोट दिया है इस जनादेश की गुंज दूर दूर तक जाएगी साथियों भाजपा दुनिया का सिरफ सबसे बड़ा दल ही नहीं है भाजपा सबसे जादा दिलों में भी बसी हुई है हरियाना में जन्ता ने विकास के मुद्धे पर भाजपा की हैट्रिक लगाई भाजपा ने कॉंग्रेस के कूशासन से मुक्ति दिलाई इसलिए गुजरात और मद्धप्रदेश की जन्ता दो दसक से भी जादा समय से वहाँ अपना आशिरवाद बनाए हुए अरुनाचल प्रदेश और गोवा में तीसरी बार भाजपा ने सरकार बनाई है यूपी और बिहार में कानून का राज सापित करने वाली भाजपा एंडिये की सरकार को लोग बार बार मौका दे रहे असम, त्रिपुरा और उत्राखन में लगातार डोट्टम से भाजपा की सरकार है जहाँ जहाँ भाजपा सरकार बनाती है वहां की जनता लंबे समय तक भाजपा को समर्थन देती है और दूसरी तरफ कॉंग्रेस के हालत कैसी है पिछली बार कब कॉंग्रेस की किसी सरकार की वापस हुई है जो सरकार में थे कितने साल पहले वो दुबारा आये थे करीब 13 साल पहले 2011 में असम में उनकी सरकार लोटी दिबागी एक भी नहीं लोटी उसके बाद भी जितने चुना हुए लोगों ने कहीं भी कॉंग्रेस को सेकन्टम नहीं दिया है आपको जान करके हैरानी हो जाएगी दोस्तों देश में कितने ही राज्य है जहां कॉंग्रेस कभी 60 साल पहले वाँ थी कहीं पर 50 साल पहले थी कहीं पर 40 साल पहले थी 50-50-60 साल से वो सत्ता में आई ही नहीं है एक बाद लोगों ने निकाल दिया कॉंग्रेस को गुषने नहीं दिया बेश के जाजातर राज्ड के लोगों ने कॉंग्रेस के लिए नो इंट्री का बॉर्ड लगा दिया है पहले कॉंग्रेस सोचती थी कि वो चाहे काम करे या न करे लोग तो उसको वोड देंगे ही लेकिन अब कॉंग्रेस की पोल खुल चुकी है उसका डिब्बा गोल हो चुका है साथियों कॉंग्रेस सत्ता को अपना जन्मसिद्ध अधिकार मानती है सरकार में ना रहे पर कॉंग्रेस की हालत जल्बिन मचली जैसी हो जाती है इसलिए वो सरकार में आने के बाद देश को समाज को भी दाउंग पर लगाने से नहीं चक्ती आज पूरा देश देख रहा है कि कैसे कॉंग्रेस हमारे समाज में जाती का जहर फैलाने पर उतर आई ही है जो लोग चांदी नहीं सोने का चबबच मुँ में लेकर पैदा हुए जो लोग पीडी दर पीडी फाइल स्टार लाइफ जीते आ रहे हैं वो गरीब को जाती के नाम पर लड़वाना चाहते हैं हमारे दलीत पिछडे आदिवासी समाज को भूलना नहीं है ये कॉंग्रेस है जिसने दलीतों पीछड़ों पर सबसे ज़्यादा अत्याचार किया है ये कॉंग्रेस है जिसने उने इतने दसकों तक रोती, पाणी, मकान से बंचित रखा ये वो लोग है जो सौ साल बाद भी सत्ता मिलने पर कभी किसी दलीत पिछडे आदिवासी को प्रधानमती नहीं बनने देंगे सच्चा ये है कि कॉंग्रेस का परिवार दलीतों पिछडों आदिवासियों इनसे नफ्रस करता है उनसे चीडता है इसलिए आज जब दलीत, पिछडे, आदिवासी सिर्षस्थान पर जा रहे हैं तो इनके पेट में चुहे दोडने लग जाते हैं हर्याना भी इन्होंने दलीतों को ओबिसी को भागी डारी देने से साफ इंकार कर दिया अप्रा उन्होंने दलीतों और पिछडों को भी अप्मानित किया कॉंग्रेस के शाही परिवार ने तो दंके की चोट पर कहा कि वो आरक्षन खत्म कर देंगे दलीतों और पिछडों को आरक्षन चीन कर कॉंग्रेस अपने वोट बैंक में देना चाहती थी हर्याने भी हर्याने भी वो यही करने जा रही थी साथियों कॉंग्रेस भारत के समाज को कमजोर करके भारत में अराजकता फेला कर देश को कमजोर करना चाहती है इसलिए वो अलग-अलग वर्गों को भड़का ही रहे हैं लगातार आग लगाने की कोशिस कर रहे हैं देश ने देखा कि कैसे किसानों को भड़काने का प्रयास हुए लेकिन हर्याना के किसानों ने उन्हें करारा जवाब दिया कि वो देश के साथ है वो भाजपा के साथ है हमारे दलीत ओविसी सात्यों को भड़काने की कितनी ही कोशिस हुई क्या क्या प्रपेस्ट नहीं किये गए लेकिन इस समाज ने भी इस सड़ियंत्र को पहचाना और कहा कि वो देश के साथ है भाजपा के साथ है इन लोगों ने हमारी सेना को लेकर भी अपपचार किये हमारे नौजवानों को भड़काया इस साजिस को भी हर्याना के नौजवानों ने नाकाम कर दिया आज हर्याना ने कॉंग्रेस को दो टूख संदेश दे दिया है ये देश विरोधी पॉलिटिस नहीं चलेगी हर्याना की हर बिरादरी हर परिवार ने एक जुढ होकर वोड दिया देश भक्ति से ओत प्रोत होकर वोड दिया देश भक्तों को बाटने की साजिस को हर्याना ने फेल कर दिया साथियों बीते कुछ समय से भारत के विरोध बाती बाती के सडियंत्र चल रहे है भारत के लोगतंत्र को भारत के अर्षतंत्र को भारत के सामाजी ताने बाने को कमजोर करने के लिए बाती बाती की साजी से हो रही है अंतर राष्टिय साजी से हो रही है आज मैं बहुत जिम्मेदरी के साथ मेरे प्यारे देश वास्चों से कह रहा हूँ कि कॉंग्रेश जैसी राष्टिय पार्टी अंके सटे बटे इस खेले में खेमे में शामील है इस खेले में शामील है देश बक्त हर्याना ने आज ऐसी हर साजीस को भी मुहत तोर जवाब दिया भारत और हर भारतिय को संकल्प लेना है कि हम ऐसी किसी साजीस को सफल नहीं होने देंगे भारत विकास के राष्टे से नहीं बठकेगा साथियों आज के चुनाव नतीजों ने एक और बात स्पस्त की है कॉंग्रेश आज पुरी तरह पर जीवी पार्टी बन गई है यहां हर्याणा में कॉंग्रेश पर जीवी बन कर किसी के साथ नहीं थी अकेली थी तो उसे करारी हार मिली जम्मू कश्मीर में उसकी सहियोगी पार्टी डर के मारे पहले से कही कह रही थी कि कॉंग्रेश की बज़से उसे नुक्षान हो रहा है और आज के नतीजों में भी वही दिखा है आपको याद होगा लोग सभा चुनाव के नतीजों ने भी हमने यही देखा था लोग सभा में कॉंग्रेश जितनी सीटे जीती उनमें आदिसी जादा सीटे वो अपने सायोगों की बज़से जीती है इसके अलावा जहां सायोग्यों ने कॉंग्रेश पर भरोसा किया वहां उन सायोग्यों की ही नईयाद डूब गई कई राज्यों में कॉंग्रेश के खराब प्रदर्शन का खामिया जा उसकी सहयोगी पार्टियों को उठाना पड़ा कॉंग्रेश ऐसी परजिवी पार्टियों है जो अपने सहयोग्यों को ही निगल जाती है साथियों कॉंग्रेश एक ऐसा देश बनाना चाहती है जहां लोग अपनी ही विरासत से नफसर चरते हो नफरत करते हो अपनी राष्ट्रिय संसाव पर संका करते हो जिस जिस पर देश वासी गर्व करते हैं को अंग्रेस उद हर चीज की छबी को दुमिल करना चाहती है देश का चुनावायोग हो देश की सेना हो हमारी पुलीस हो देश की न्याय पाली का हो कॉंग्रेस हर संस्ता पर दाग लगाना चाहती है आपको याद होगा लोग सभाज चुनाव का परणाम आने के पहले इन्होंने किस तरह का कोहरम मचाया था चुनाव के दोड़ान भी ये लोग इनको सहयोगी दल इनके अर्मन नक्सल साथी कितनी बार कौड गए सुप्रिम कौड तक गए और किस लिए ताकि ये लोग चुनाव आयो की समयधानी निश्पक्सा पर बट्टा लगा सके आज भी उन्होंने ऐसा ही काम किया है आज भी कौंग्रेस ने देश की जनता को गुम्रा करने की कोशिश की है कौंग्रेस हर बार यही कोशिश करती है कि हमारी संस्ताओं की निश्पक्सा पर सवाल उठाए उसकी प्रतिश्चा पर आगाज करे कौंग्रेस की यही आदत रही कौंग्रेस बड़ी बेशर्मी से ऐसी कर्तूते कर्तिया रही साथियों जम्मु कश्पी पे इस बार हुआ चुनाओ कई माईनों मैं क्यासिक रहा वहाँ भारत का संविधान पूरी तरह से लागू होने के बाद यह पहला चुनाओ था आजादी के साथ दसक बाद भी अनेक लोगों को वोट डालने का हक नहीं था उन्होंने भी पहली बार इस चुनाओ में अपना वोट डाला है कुछ लोग कहते थे कि आर्टिकल 370 हटा तो कश्मीर जल जाएगा लेकिन कश्मीर जला नहीं कश्मीर और खुबसूरती से खिला है खिल खिलाया है जिस तरह लोगों ने बाहर आकर रिकॉर्ड नम्मर में वोट डाले वो हर इंदुस्तानी के दिल को खुश करने वाला है हमारा जमु कश्मीर कर्फियो और अलगाववाद के कालखन से बाहर निकल रहा है 1947 के बाद पहली बार हमारी सरकार ने जमु कश्मीर में BDC के चुनाव कराए आज पहली बार प्रशासन के हर स्तर पर फिर चाहे वो विदायक हो BDC हो DDC हो हर स्तर पर अब जनता ज्वारा चुने हुए प्रतिनिदी काम करेंगे हमने जमु कश्मीर में संविदान की स्पिरिट और उसकी मर्यादा की पुनप्रतिश्ठा की है बाबा साब अमेर करको इससे बड़ी सद्धांजली क्या होगी साथियो मैंने विक्सित भारत के लिए चार संभों की चर्चा बार बार उस चर्चा को आपके सामने रखा है ये चार संभ किसान युवा महलाए और गरीब जम्मु कश्वीर हो या हर्याना हम विकास को इनी चार धारों के चार संभों के बल्बुते पर देश को विक्सित भारत बनाने की दिशा में आगे बढ़ रहा है इनको ससक्त करना ही भाजपा की प्रात्विष्टा है हर्याना के गरीब तो पिछले दस साल से डबल इंजीर की सरकार का काम देख रहे है मुप्त इलाज की सुविदा से लेकर नल से जल और पक्के घर तक हर्याना के गरीब परिवारों को अनेक सुविदाएं मिली है अब हर्याना की भाजपा सरकार गरीब कल्यान के काम को और अधिक गती देगी साथियों हर्याना तो क्रिशी के मामले में देश के अग्रणी राज्यों में शामीर है हर्याना की इस ताकत को भाजपा और मजबूती देने वाली है हमारा लक्ष एग्णम साफ है भाजपा सरकार हर्याना के किसानों की उपच को दुनिया के बाजपारों तक पहुंचाना चाहती है बाजपा जैसा यहां का मोटा राज स्री अन्न के रूप में दुनिया भर के डाइनिंग टेबल पर पहुंचे यह हमारी प्रतिवध्धता है हर्याना खाने के तेल में आत्मनिर भरता के मिशन को भी शक्ति देने वाला है इससे हर्याना के तिलहन किसानों को भी ज़्यादा लाब होगा साथ यह हर्याना के युवाओं ने दुनिया भर में अपना लोहा मनवाया है चाहे माने सर में मैडिफेक्टरिंग सेक्टर हो गुरुग्राम के साथप्स हो या फिर खेल की दुनिया हर्याना के छोरा छोरी खुब दुम मचा रहे है भाजपा सरकार इन सभी खेत्रों में और अधिक निवेश को बढ़ावा देने वाली है आने वाले समय में भारत दुनिया में खेलों की एक महाशक्ती बनने जा रहा है और इसमें हर्याना के नौजवानों के भूमी का बहुत बड़ी रहना वाली है किसलिए हर्याना में स्पोर्ट ये इंफ्रास्टेक्टर को बढ़ावा देने के लिए एक आधुनिक रोड में भाजपाने रखा है साथियों जब महिलाओं की बात आती है तो विमेन लेट डेवलोप्मेंट आज देश का मिजाज बनता जा रहा है हमारी माताओं बेहनों बेटियों के ससक्षिकरण से जुड़े हर पहलू पर भाजपा फोकस कर रही है हर्याना वो राज्य है जिसने बेटी बचाओं बेटी पढ़ाओं के रुपे देश को नेत्रुत्व दिया है अब हर्याना में हजारों लखपती दिदी और ड्रोन दिदी बनाने वाले लाड़ों लश्वी योजना से भी हर्याना की बेहनों को मुप्त बहुत लाफ होने वाला है जब माताय बैने आर्थी ग्रुप से समर्द होगी समर्थ होगी तो इसका लब पूरे परिवार को होगा परिवार समर्थ होगा तो हर्याना समर्थ होगा देश समर्थ होगा साथियों भाजपा की सरकार राष्ट को सर्वों पर ही रखती है नेशन फर्स भाजपा की सरकार गरीबों की सेवा के लिए प्रतिबद्द है केंद्र हो या फिर हरियाना इन दस चावों में भाजपा की सरकार पर ब्रस्टाचार का एक दाग नहीं लगा है केंद्र सरकार पर जैसे दाग नहीं लगा है वैसे ही हरियाना सरकार दस साल चलाई हमने ब्रस्टाचार का कोई दाग नहीं है हमने सिर्फ और सिर्फ समर्पर भाव से जनता के विकास के लिए काम किया है और मैं इसके लिए हरियाना के मुख्यमंत्री बाई नायव सैनी जी और पूरव मुख्यमंत्री सिमान मनोहरलाज जी की भरपूर तारिफ करता हूँ भरपूर पसंशा करता हूँ उन्होंने हर्याना के विकात के लिए बहुत मैनत किये है साथियों जब जन्ता ऐसे काम को पुट्षाइट करती है नेक नियत और अच्छी निती को सराती है तब काम करने की उर्जा भी दोगुनी होती है हर्याना ने बाइदपा सरकार को पुट्षाइट किया है जम्मु कश्वीर ने भी भाजपा को प्रोत्साहित किया है यह अशिरवाद हमें और भी अतिक महनत कर लेकले प्रेडित करते हैं और मैं इसके लिए जम्मु कश्वीर और हर्याना की जनता को भी फिर एक बार रज़ेश से बहुत बहुत साधुवाद करता है आज के जनादेश से भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्फिक ताकत बना ले का संकल्प और मजबूत हुआ है इस जनादेश ने भारत को दुनिया की स्कील केपिटल बना ले के संकल्प को भी मजबूती दी है आपने हर उस प्रण हर उस पेना को सतक्त किया है जिसका मक्षद करोडों लोगों को गरीबी से बाहर निकालना है ये जनादेश भारत को और अधिक सुरक्षित बनाने के लिए कठीन से कठीन फैसले लेने के लिए भी नया होसला देगा मैं आप सभी को पुरे देश को फिर ये भरोसा देता हूँ कि आने वाले पांच साल और तेज विकास के होंगे हर याना विक्सित होगा जम्मु कश्वीर विक्सित होगा भारत विक्सित होगा और ये हम करके दिखाएंगे मैं एक बार फिर हरियाना और जम्मु कश्वीर की जनता का अभार वेक्त करता हूँ आप सब कार्य करता हों का जितना अभिनंदन करूतना कम है देश के कौने कौने में आज भारतिय जनता पार्टी जो कुछ भी है हर संगर्ष को पार करते हुए भारतिय जनता पार्टी नी जनता के दिलों में जो जगा बनी है उसके मुल में भाजपा के कार करता है भाजपा के कार करताओं का परिश्रम है भाजपा के कार करताओं के त्याग तपस्या है और इसलिए बिजए के उस्थों में मुझे बार बार मेरे कार करताओं की याद आना बहुत स्वाबावित है उनके प्रती अहो भाव व्यक्त करना मेरा स्वाबाविध मन करता है और इतलिए टीम स्पिरिट के साथ कंदे से कंदा मिला कर कदम से कदम मिला कर लख्की और बढ़ते जाने वाले भारती जनता पाटी कार करता न रखने वाले है न ठकने वाले है और जुकने का तो सवाली नहीं होता है मैं फिर एक बार आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूँ अभिनदन करता हूँ देश वाच्चियों को भी मैं उनके आशिरवाज के लिए प्रणाम करता हूँ मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद झाल झाल